नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आ, बहुत ही दुखी मन से आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दुखी मन से इसलिए बना रहा हूँ दोस्तों कि मैं जो भी वीडियो लाता हूँ, आप लोग मेरी वीडियो को मेरे चैनल को ना तो सब्सक्राइब कर रहे हैं और ना ही वीडियो को लाइक करते हैं। आ, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा फिर से कि कम से कम आप सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं, चैनल को लाइक कर सकते हैं, आ, वीडियो अगर अच्छा लगे तो शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं थोड़ा सा आपके साथ में बताना चाहूँगा यूफोरबिया मिली पौधे के बारे में, प्लांट के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत सा ये पौधा होता है और मैंने इस वीडियो में आपको दिखाना है कि जो मेरी कटिंग मैंने लगाई थी उनकी क्या अपडेट है, ठीक है। क्योंकि आप जो है नर्सरी से ये पौधा लाते हैं तो कॉस्टली पड़ता है, सभी जगह का अलग-अलग रेट हो सकता है, पचास रुपये से सौ रुपये के बीच में ये पड़ता होगा, आ, कहीं कम ज़्यादा भी हो सकता है। जो मेरे यहाँ का रेट है वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये जो है आ, देख सकते हैं यूफोरबिया मिली, और इसकी जो अपडेट है, मैंने कैसे इसमें कटिंग लगाई थी और वो क्या उसकी अब क्या कितना उसका ग्रोथ हुई है वो मैं आपके साथ में शेयर करूँगा। तो फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें चैनल को, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें दोस्तों। और चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो यहाँ पे मैंने बहुत सारी कटिंग लगाई थी, जिसमें से कुछ कटिंग मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस डिस्पोजल गिलास में भी मैंने कटिंग लगाई थी, शायद आप देख पा रहे होंगे, पता नहीं। इसमें छोटी-छोटी जो रूट्स हैं वो निकलने लगी हैं, छोटी-छोटी रूट्स अभी इसमें निकलने लगी हैं। और ये आप देख सकते हैं, इसमें भी डिस्पोजल में मैंने लगाया, इसमें भी कुछ रूट्स दिखाई देने लगी हैं। तो मेरी जो कटिंग है इसको लगाए हुए मुझे लगभग एक महीना हो चुका है दोस्तों। और ये भी डिस्पोजल है, इसमें भी आप देखेंगे तो रूट निकलने लगी है। अब इसमें से जिसमें रूट अच्छी निकली है उसको हम रिपोर्ट करेंगे, क्योंकि देखिए मिट्टी जो है थोड़ा गंदा तो होता ही है जहाँ पे भी आप करते हो ये काम मिट्टी का। कोई बात नहीं, हम इसको बाद में हटा देंगे, साफ़ कर देंगे।
तो ये भी एक मेरा पोट है, ए, क्या बोलते हैं, पेंट का, उसमें भी मैंने ये लगा दिया था। ये भी पेंट का है, इसमें भी मैंने ये लगा दी थी। तो अच्छी खासी ग्रोथ इनकी हुई है, आप देख सकते हैं नई नई पत्तियां इन पे आ गई हैं। और ये जो मैंने लगाई थी, ये ज़्यादातर मैंने इसमें सेंट का यूज़ किया था, जो रिवर सेंट होता है वो, और आधा मैंने मिलाया था इसमें मिट्टी, आधा रिवर सेंट, और उसके अंदर मैंने ये कटिंग लगाई थी। आप देख सकते हैं यहाँ पे करीब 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 सात आठ मैंने इसमें लगाई है। ये आप मट्टी देख सकते हैं, ये जो मिट्टी है इसमें पचास परसेंट मैंने मिलाई है इस तरीके की मिट्टी, आप देख सकते हैं पीली मिट्टी है ये हार्ड वाली, जिसको मैंने कूट के, और फिफ्टी परसेंट इसमें मिलाया है मैंने बर्मी कंपोस्ट। आप देख सकते हैं ये बर्मी कंपोस्ट मैंने इसमें मिलाया है। और अब मैं इसमें ही रिपोर्ट इसको करने वाला हूँ। और फिफ्टी परसेंट इसमें मैंने अपने गार्डन की नॉर्मल मिट्टी ली हुई है। तो मैंने तीनों को बराबर बराबर मात्रा में इसमें मिलाया है। और आप देखिए यहाँ पे ये जो प्लांट है, ये जो पोट है, ये एक बोतल थी जिसमें मैंने लगाया। इसको मैंने ब्लेड से काट दिया है ताकि इसकी रूट को आ, कोई भी दिक्कत ना हो, ख़राबी ना हो रूट को। और इस तरीके से मैंने इसको निकाल दिया है एक ब्लेड की सहायता से, ठीक है। और आप देखिए यहाँ पे इसकी रूट कितनी अच्छी आपको देखने को मिल रही है। इसका एक महीना मुझे इसको लगाए हुए हुआ है। और यहाँ इस बोतल में मैंने इसको रखा हुआ था। अब बड़े संभाल के हम इसको बोतल को निकाल देंगे। और ये देखिए कितनी अच्छी रूट इसमें निकल चुकी हैं, जो कि सबसे ज़्यादा इस कटिंग में रूट आई हैं। तो इसको हम करेंगे रिपोर्ट। और रिपोर्ट करने के लिए आपको बड़ी सावधानी रखनी ये होती है कि रूट जो है इसकी वो डैमेज ना हो। और ये जो प्लांट है इसको पानी की आवश्यकता बहुत कम होती है दोस्तों, बहुत कम पानी मिले इसको तभी ये अच्छा चलेगा। ज़्यादा आप इसको पानी देंगे तो इसकी नीचे से जड़ें गलने लगती हैं। तो हमने देखिए एक छोटा सा पोट लिया है और इसमें तीनों मिट्टी जो मैंने बताया, फिफ्टी परसेंट इसमें कोकोपीट, फिफ्टी परसेंट इसमें गार्डन सॉइल, और ये पीली वाली मिट्टी मैंने फिफ्टी परसेंट इसमें डाल के तैयार किया हुआ है। आप भी इसको कर सकते हैं। और ये पोट लेके मैंने इसको इसमें मैं इसको रिपोर्ट कर रहा हूँ। ऊपर से थोड़ी-थोड़ी मिट्टी मैं इसकी इसलिए हटा रहा हूँ कि ये पूरा अच्छी तरीके से इस जो मेरा पोट है इसमें परफेक्ट ये इसमें फिट हो जाए, ठीक है। तो ऊपर से मिट्टी हटाने के बाद मैं इसको इसके अंदर रिपोर्ट करने वाला हूँ और आप देखते रहिए, मेरे साथ बने रहिए। और इसकी जो जड़ें हैं, रूट हैं, वो बिल्कुल भी डैमेज नहीं होने दूंगा मैं। और मैंने इसको अंदर डाल के और बराबर बराबर से मिट्टी इसमें भरना शुरू कर दिया है, जो मैंने मिट्टी तैयार की थी। और आप देखिए यहाँ पे कि मिट्टी जो आप डाल रहे हैं वो अच्छे से इस तरीके से डालेंगे कि इसको बिल्कुल भी इसकी रूट को दिक्कत ना हो। और आराम से मैंने इसको आप देख रहे हैं भर दिया है। और थोड़ा-थोड़ा सा उंगली की सहायता से या फिर किसी चीज़ की सहायता से आप इसको मिट्टी को नीचे बिठा सकते हैं, जिससे कि इसमें कोई दिक्कत ना आए। और उसके बाद आप क्या करेंगे, जब ये मिट्टी अच्छी तरह बैठ जाएगी फिर हम इसको जो है पानी देंगे। और पानी देने के बाद फिर हम इसको एक, एक दो दिन के लिए, एक दो दिन के लिए हम इसको छां वाली जगह पे रखेंगे, जहाँ पे छाया आ रही हो, या फिर शेडिंग एरिया में रख देंगे। और उसके बाद इसको हम फुल धूप में रखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने सारा काम कर दिया। अब हम इसको पानी देंगे। पानी इस तरीके से देना है कि ऊपर से इसको अच्छी तरह नहला देना है। और नहलाने के बाद में इतना भी पानी नहीं देना है कि इसके अंदर पूरा कीचड़ हो जाए, तो पानी थोड़ा देना है। एक दो दिन हम इसको अब पानी नहीं देंगे। और जैसा कि मैंने बताया इसको छायादार कहीं जगह पे हम रख देंगे, ठीक है। आ, दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। Thank you.